नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका affairs cloud में। तो दोस्तों, यूक्रेन की सेना ने राजधानी कीव की ओर तेजी से बढ़ रही है और रूसी सेना पर जोरदार पलटवार भी कर रही है। और यूक्रेन का दावा है कि यूक्रेन की सेना ने रूस के 30 टैंक बर्बाद कर दिए हैं और 6 हेलीकॉप्टर और फाइटर जेट को तबाह कर दिया है। तो दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करने से पहले जो चैनल पर नए हैं उनसे रिक्वेस्ट है चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लें। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों, रूस के साथ जंग में अब यूक्रेन की सेना ने जोरदार पलटवार करना शुरू कर दिया है और यूक्रेन का कहना है कि उसने रूस के 30 टैंकों को तबाह कर दिया है और इसके अलावा 130 हथियारबंद वाहन, 7 विमान और 6 रूसी हेलीकॉप्टरों को भी मार कर गिरा दिया है। और यही नहीं, यूक्रेन के मुताबिक रूस की एक पूरी बटालियन ने आत्मसमर्पण कर दिया है। और इस बीच रूस ने भी जंग में बढ़त लेते हुए दुनिया के सबसे खतरनाक स्थान चेरनोबिल पर कब्जा कर लिया है। अब रूसी सैनिक राजधानी कीव पर कब्जे के लिए बढ़ रहे हैं। वहीं यूक्रेन की सेना का कहना है कि रूसी हमले में एक सौ सैंतीस लोग मारे गए हैं, जिसमें सैनिक भी शामिल हैं, जबकि 316 लोग घायल हैं। और यूक्रेन की सेना रूस के मुकाबले में कहीं नहीं ठहरती है, लेकिन अमेरिका और ब्रिटिश हथियारों के बल पर रूसी सेना को यूक्रेन में काफी नुकसान उठाना पड़ रहा है। और अमेरिका ने पड़ोसी रोमानिया में बड़े पैमाने पर सेना को तैनात कर रखा है, लेकिन उसने यूक्रेन को जंग खुद ही लड़ने के लिए कहा है। और रूस की सेना और यूक्रेन के बीच उत्तरी सीमा से सटे इलाकों में अभी भी भीषण जंग चल रही है। और जहां तक यूक्रेन की सेना की हार की पूरी आशंका है, लेकिन फिलहाल वे रूस को करारा जवाब दे रहे हैं। और इससे पहले यूक्रेन की सेना ने दावा किया था कि उसने रूस की सेना के चार के ए फिफ्टी टू अटैक हेलीकॉप्टर को मारकर गिरा दिया है और ये हेलीकॉप्टर गोस्टोमेल एयरबेस पर हमले के दौरान तबाह किए गए हैं और एक अन्य हेलीकॉप्टर को आपातकालीन लैंडिंग करनी पड़ी है। और इससे पहले गुरुवार को दिन में रूसी सेना के 20 हेलीकॉप्टरों की फौज ने एयरबेस के रनवे पर हमला किया था। और इसके बाद यूक्रेन की जमीनी सेना ने जोरदार पलटवार करना शुरू किया है और रूसी हेलीकॉप्टरों को मार गिराया है। अब रूसी सेना के निशाने पर यूक्रेन की राजधानी कीव है और यूक्रेन की सेना ने दावा किया है कि उसके मिग विमानों ने कम से कम एक एम आई एट हेलीकॉप्टर को तबाह कर दिया है। और यूक्रेन की सेना ने यह भी दावा किया है कि उसने रूस के छह फाइटर जेट को पूर्वी दोनबास इलाके में मारकर गिराया है। और इससे पहले रूस के रक्षा मंत्रालय ने भी माना था कि उसका एक एन छब्बीस मालवाहक विमान सैन्य उपकरणों के साथ तबाह हो गया है और इस विमान पर सवार सभी रूसी सैनिक मारे गए हैं और इन पर लदा हथियार भी तबाह हो गया है। अब आप लोगों का क्या कहना है यूक्रेन सेना के पलटवार पर, कमेंट में जरूर बताएं और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पर सेट कर लें ताकि जैसे ही मैं डिफेंस से जुड़ी खबरें दूं आपके पास सबसे पहले पहुंचे और कोई भी खबर छूटे नहीं। धन्यवाद।